Ghadi Pavni kab hai 2024? साल में कितना घड़ी पवनी होता है? Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आप दस्तार को निस्तार है, घर छोड़े घड़ी नहीं। घड़ी पवनी 2024 में कब है? घड़ी पवनी साल में दो बार होता है, एक होता है माघ में, दूसरा होता है सावन में। माघ में जो है वो शुक्ल पक्ष में होता है और सावन में भी शुक्ल पक्ष में ही घड़ी पवनी मनाया जाता है। तो माघ का जो शुक्ल पक्ष है वो कब से शुरू हो रहा है? ये जो है 10 फरवरी से शुरू हो रहा है, जो कि 24 फरवरी तक रहेगा। अगर आप बुधवार को घड़ी करते हैं तो जी हाँ, आप 14 फरवरी और 21 फरवरी को कर सकते हैं। अगर आप शनिवार को करते हैं तो 10, 17 और 24, ये तीन दिन आप कर सकते हैं। 3 तारीख को आप माघी घड़ी मना सकते हैं। घड़ी पवनी जो है वो नेपाल से सटे मिथिला क्षेत्र में, मिथिलांचल में मनाया जाता है, जैसे दरभंगा, मधुबनी, सीतामढ़ी, बेगूसराय, झंझारपुर, सुपौल, ये जो है सारे इलाके जो है वो मिथिला का है और इसी मिथिला में ही मनाया जाता है। इसमें घड़ी पवनी में जो है विशेषतः कुल देवी, जी हाँ, घर के जो कुल देवी देवता होते हैं उनकी पूजा की जाती है। और इसमें कस्तार, मिट्टी का एक बर्तन होता है, उसमें खीर रख कर दाल पूरी से ढका जाता है। और इसमें रोट का बहुत बड़ा महत्व होता है। दो रोट बनता है, बड़ा रोट और छोटा रोट बनता है और उसके बाद पूजा किया जाता है। जब पूजा समाप्त होता है, मिट्टी का जो कस्तार होता है उस जिसमें खीर और पूरी ढका हुआ रहता है, उसी को निस्तारा जाता है। तो 5 बार बोला जाता है भेल निस्तार, भेल निस्तार। और ये जो रस्म है वो कोई नहीं, घर के मेल मेंबर ही करते हैं। और फिर नेक्स्ट रोज़ भी इसकी पूजा की जाती है। और सावन में कब है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। सोनी घड़ी, सावन में जो घड़ी है वो कब है वो मैं बताने वाली हूँ। तो शुक्ल पक्ष में किया जाता है। शुक्ल पक्ष जो होता है वो 15 दिनों के लिए होता है। तो शुक्ल पक्ष सावन में जो स्टार्ट है वो 5 अगस्त से स्टार्ट है, जो कि 19 तारीख को, जी हाँ, 19 अगस्त तक चलेगा। जो 19 अगस्त को रक्षाबंधन भी है। और इसमें अगर आपके यहाँ बुधवार को घड़ी होता है तो आप कर सकते हैं, 7 तारीख को कर सकते हैं और 14 तारीख को कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ शनिवार को होता है तो आप 10 तारीख और 17 तारीख को आप शनिचरी घड़ी कर सकते हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये घड़ी पवनी वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, subscribe एंड share करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching. Keep.